खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईगे और ABP News को सब्सक्राइब कीज़ेगे नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ आस्था कौशिक हम सभी प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करते हैं बहुत जल्दी और अच्छे रिटर्न्स के लिए खास्तोर पर जमीन में भी बहुत सारे लोग बिलचस्पी रखते हैं इन्वेस्ट करने के लिए लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जिनको यह फलता नहीं है आकिर उसके लक्षन क्या है और क्या उपाए आप कर सकते हैं इस पर आज हम गुरुजी से बात शेत करेंगे साथ ही जानेंगे परवरिष्टिप दिन का शुबशुब समय जन दिन राशी फल तो होगा ही और अंत मे लोगो को सुष्वड की राव गुरुजी आखिर वो कौन लोग होते हैं और क्या लक्षन होते हैं जिनको जमीन नहीं फलती या जो इन्वेस्ट करते हैं प्लॉट्स में जमीन में और उनको रिटर्न नहीं मलता इसके जिसका भी मंगल बहुत अच्छा नहीं है उसको जमी नहीं फलेगी इसके साथ साथ जिसका भी राहुश अली खराब है इधर जमीन खरीदी और प्रॉब्लम्स शुरू है अब ये प्रॉब्लम्स क्या होती हैं देखिए इसे बहुत ध्यान से समझने की कोशश कीजिए मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से बताता चला चारा है म पंगल कारे रुक जाएंगे बीमारी आ जाएगी अच्छे खासे मित्रों से जगड़े शुरू हो जाएंगे रेलेटर्स में जगड़े शुरू हो जाएंगे ऐसे रोग जिनकी कलपना नहीं कर सकते वो शुरू हो जाएंगे बिजनस हलका हो जाएगा वाहन दुरगटना ह होनी शुरू हो जाएगी घर के अंदर होनी शुरू हो जाएगी इस में से उट मैध्पूर Maury निकलते आCoň इस रोग भर उचाकालो कक्णे लगार के वहाद घाने उसके बाद वेपार एक दम से म्याण होज यह हैं लक्षड है यदि आपको नया घर या जमीन जो आपने खरीदी है वो नहीं फ़ने तो अब देखिए हर व्यक्ति बहुत कुछ सोच कर जमीन लेता है या तो इन्वेस्टमेंट पॉइंट व्यू से लेता है और या फिर उस पर ऐसे मकान बनेगा वैसे मकान बनेगा उ इस पॉइंट व्यू से लेता है लेकिन सामान ने परसी ती उसके सामने आजाती है अब सामान-वैंट वैसे ही जिंदगी में चलती है। Serge से मने जोडिएगा नहीं तो खामौ कह वहम पैदा होगा जिधिश वहम पैदा नहीं करता है जिधिश वहम को दूर करता है लेकिश अजीब हो गरीब असमाने सिचुएशन सामने आकर खड़ी होने लगती है वो अच्छन नहीं कुछ लोग जो 42 से 45 के बीच में जमीन खरीगते हैं वो मेरी बात को जरा ध्यान से सुने यदि आप 42 से 45 के बीच में हैं और आपने जमीन खरीदी और उसके बाद असमाने परसिती आपके गर में या शरीर में उत्पन होनी शुरू हो गई है तो इसका मतलब यह है कि वो जमीन आपको नहीं पर्ण रही कुछ उपाय में बताऊंगा वो कर लीजेगा नहीं तो मंगल कारियों पर शरीर पर आपसी संबंधों पर वेपार नौकरी पर बुरा प्रमाओं पर सकता है तो ध्यान रखिए ये वो लक्षन है जो गुरू जी ने आपको बताए अगर आप भी कोई क्रिटर्न के लिए जमीन में इन्वेस्ट करने जा रहे हैं तो आपको ध्यान रखना होगा आप बात करते हैं आज के राशिपल की गुरू जी प्रथम चार राशियों का दिन कैसा होगा यानि मेश रुश्व मिधोना करक राशि का हाद मेश राशी दिन आपके लिए भाग दोड़ वाला रहेगा आप अपने वाहन का बहुत ख्यार लखिएगा और खास और से आप यात्रह में जाएं तो स्वास का भी ध्यान आपको रखना होगा एक छोटी सी साफधानी इस दिन भाई बेनों का बहुत ख्यार लखें उपाय क्या करना है इस दिन को बेतर बनाने के लिए आप लाल वस्तु का दान जरूर कर दीजेगा वस्त कोई भी हो सकता है ब्रिश्व राशी ये दिन आपके ये अच्छा है काम बनते हुए दिखाई तो दे रहे हैं लेकिन ठकन रहेगी मन कुछ वेथित रहेगा लेकिन एक छोटी सी साफधानी जरूर रखे इस दिन भाशा का सही प्रियोग करें उपाय क्या करेंगे इस दिन को बेतर करने के लिए आप पके हुए भूजन का दान अश्र कर दे मितुन नाशी ये दिन बहुत बड़े काम करने के लिए नहीं है बड़ा रिस्क बिलकुल मत लीजेगा अन्यता नुकसान हो सकता है जो लोग निवेश करते हैं स्टॉक मारकिट का काम करते हैं उन्हें खास दोर से बहुत ध्यान रखना होगा एक छोटी सी साफधानी जरूर परते हैं इस दिन घर गरस्ती में आपकी वज़े से वाद वाद ना हो इस बात का ख्याल रखें वो पाई क्या करेंगे इस दिन को बेतर बनाने के लिए पांच कच्ची सब्सी का दान जरूर करते हैं करकराशी यह दिन एक और तो आपको सफलता हैं देगा अच्छी सोंच देगा अच्छे लोगों से मिलवाएगा वहीं दूसियों शारीर की कमजोरी और धन की कमी भी देगा इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखेगा एक साथानी विशेशूप से जरूर रखें इस दिन अपना भोजन अच्छा रखें और किसी भी इंफेक्शन से बचने की कोशिश करें अगर इंफेक्शन हो तुझे किसी सला जरूर ले ले उपाय क्या करेंगे दिन को बेटर बनाने के लिए दूद का दाना वश्य करें ध्यान से सुनते जाएए उपाय भी नूट करते जाएए दिन अच्छा हो जाएगा अब बात परवरेश टिप कीजी हाँ वो टिप जो हमारे माता पिता को बताती है कि बच्चों के पालन पोशन में किन बातों का ध्यान रखना होता है गुरू जी आज की परवरेश टिप बच्चों के बालों का थोड़ा सा ध्यान दीजे यदि बच्चों को गुसा आता है और उनके सिर्पर हलके बाल है तो यह अच्छी निशानी नहीं है इसका मतलब ऐसे बच्चों के शरी में प्रोटीन नहीं लग रहा ऐसे बच्चों को चांदी के ग्लास में जल दीजे जला दिका दिक पिलाईए अच्छा मोहल दीजे उनका गुसा शान तो हो जब उनका गुसा शान तो होगा तभी उनके बाल गहने गरे होंगे अन्यता उनके बाल गहने नहीं हो पाएंगे कितनी बहत पूर्ण बात है ये और अब बच्चों का मामला है ध्यान तो रखना ही होगा रोज गुरुजी आपको एक ऐसी ही टिप देते हैं अब उन लोगों की बात करते हैं जिनका आज जनम दिन है उनका साल कैसा रहेगा खास तो पर ये शो लोग जरूर देखते हैं कि साल भर का हाल एक साथ मिल जाता है तो गुरुजी उनको हैपी बड़े कह दीजे अपने अंदाज में तो जिन लोगों कभी आज जनम दिन है हम लोगों के ओर से उन्हें जनम दिन की धेर सारी शुब काम देख आपके आगया आने वाले 12 महीने मिला जुला फ़न देने वाले हैं अपसे लेकर फरवरी तक कर जो समय है ये अच्छा नहीं है क्राइसिस रहेगा बहुत सारा भ्रम हो जाएगा और उसके वज़े से कुछ भी कारे आप नहीं करेगे जो कारे करने की कोशिश भी करेंगे उस कारे में सफलता हथ नहीं रहेगी शुरू में लगेगा कारे आपका चल गया बहुत बढ़िया हो गया लेकिन उसके बाद और फिर रुक जाएगा बलकि नुकसान भी देगा इसलिए कोई भी नया कारे मत कीजेगा मार्च से आपके पास अच्छा समय है उसके बाद से लेकर तो भागयो देगा समय प्रारम होगा तब आपके जिन्दगी में बहुत अच्छे अफसाद भी आएंगे तो थोड़ा सा देहरे धारन कीजेगा बाकि कुल मिला के आगे बढ़ने का वक्त है चिंता ना करें बस दो तीन उपाय करें सबसे बड़ा उपाय तो जैसे माने का देहरे ही है दूसरा जो महित्पूर है वो अपने रिष्ट को रोजाना पीला पुश्पूश जरूर भीट किया कीजेगा और अश्टमी के दिन हर अश्टमी के दिन आप आट वर से छोटी किसी भी कम्या को सेवा भाव के साथ भूजन जरूर कराय कीजेगा और कुछ राशी भी दे दीजेगा जिससे वो प्रसंद में हो जाएगी वो प्रसंद आपका काम आगे निश्ची तूप से बढ़ेगा आज हम बात करें हैं जमीन की जो लोग जमीन में इंवेस्ट कर चुके हैं या करना चाह रहे हैं उनको वो सूट करेगी या नहीं इस पर आज हम गुरू जी से जानकारी ले रहे हैं गुरू जी कई बार केसे ऐसे होते हैं जमीन ले लिए और लक्ष की दिख रहे हैं कि शूट नहीं कर रही ही तो ऐसे में क्या करें जी अब जमीन लेनी में अब क्या करें लेके उस जमीन के मदमें नापना पडिए दॉस्षra में सकते हैं उसके साथ साथ जो भी आपके इस्ट हो उन इस्ट का कोई सोरूप ले या फिर उनका कोई चिन आदी ले ले उसको उस जमीन के मंध में आप इस्थापित कर दें किसी इस तरीके से करिएगा कि वह गंदा ना हो और उसकी केर हो सके ठीक है यह थोड़ा सा मुश्किल ह दोगा करके देखेगा जिस प्रकाश से भी कर दे मांद जीए कि आप मादुरगा की उपासना करते हैं तो आप कही चोटा सा त्रशूल खरीद लिए या अब ऱगवान की उपासना करते हैं तो कहीं चोटा सा त्रहूल ले लिजिए और वह उसके मद में ले जाकर उना और भूमी आप अपने इस्ट को समर्पित कर दिए और इसके सामने कह दीजे जब भी ये भूमी बिकेगी या जब भी मैं रहूंगा कुछ ना कुछ कारे आपकी शुर्ष्टी के लिए या आपके बंदों के लिए जरूर करूंगा चाहे वो समाज का कारे करके करूं चाहे व पर्यावन का कारे करके करूं वो बाकाइदा आप उनके सामने यह वचन लेंगे और फिर भूल गया अगर निच्छे तुमसे नुक्सान होगा इसने बूलियेगा नहीं तो घबराने की बात नहीं है जमीन यदि आपने ले भी ली है तो उपाए भी आपके पास आ गए है जो गुरुजी ने आपको बताए है आगे भी हम इस पर गुरुजी से चेप्चा करेंगे लेकिन उससे पहले दिन का शुब अशुब समय जानने का वक्त हो गया है गुरुजी वो क्या रहेगा ग्यान से नोट कीजिए विजीत मूत रहेगा ग्यारा बच के पच्पन मिट से बारा बच के पुछाश मिट तक और इस दिन आपको अम्रत काल नहीं मिलेगा कोई भी बहत्वपून काम इंपोर्टन मीटिंग हो या कुछ भी नया या बड़ा शुरू करने जा रहे हैं तो शुब समय का ध्यान जरूर रखिए राशी फलकाभी लोग गुरुजी काफी देर से इंतजार कर रहे हैं जो भीच की चार राशिया है उनका दिन कैसा होगा यानि सिंग करनिया तुला और ब्रशिक राशी का हार सिंग राशी यूँ तो देना चाहे लेकिन मन भागेगा बहुत सारे विचार होंगे ये भी करें वो भी करें और इस चक्र में कुछ भी नहीं कर पाएंगे आलत से की वजह से ये दिन आपका वेस्ट भी ओ सकता है से रखें उपाई क्या करेंगे इस दिन को बेतर बनाने के लिए आप ओम रुद्राय नवां का जब करें अपने काम पर जुटें करन्या राशी यह दिन आपके लिए थोड़ा सा कमजोर है प्रतिष्टा पर कोई आँच आ सकती है इसलिए बहुत सो समझ के चलना होगा लो समय आपके लिए अच्छा है इस समय कागदी आपने सदुप्यों किया तो आप कुछ बहुत अच्छा बेतर कर सकते हैं अन्यता कोई परशानी हो जाएगी इस दिन निर्ने अच्छे लेने बहुत आउशक है एक छोटी सी साफधानी जरूर रखें इस दिन किसी की भी बात पर आखमून का रिशास मत कीजिए और क्रोट से बचिए उपाय क्या करेंगे दिन को बेतर बनाने के लिए पके वे बोजन का दान करें अच्छे क्राशी यह समय आपके लिए अच्छा है कुछ परिशानी आपकी कम होंगी आगे बढ़ने के अफसर मिलेंगे निकिन एक छ का दान करेंगे बहुत ही आसान से उपाय है दिन अच्छा हो जाएगा आपने राशी के हिसाब से नोट करते जाएए और साफधानिया भी रखिए आज हम एक और उपाय गुरुजी से पूछ रहे हैं और वो उपाय जमीन से जुड़ा हुआ है गुरुजी जिनको जमीन न ठीक है और जब भी इसे आप सेल आफ कीजेगा आप इसको बता दीजेगा कितना धन मैं आपके कारे में लगाऊँगा ठीक दूसरी बात एक छुटा सा काम आपने हर मंगलवार के दिन शीशे के बरतन में दूद का दान करना है किसी को भी आप ये कर सकते हैं तीसरा काम शन उसमें परवाहित जरूर करना है और एक बुजर्ग दिव्यांग को भोजन अवश्य कराना है बस ये नियाम अगर आपने निवा लिया तो आपकी परशानिया हैं परशानिया कम होती चली जाएंगी एक काम पित्रुसर्जनी अमावस्या और मौनी अमावस्या पर जरूर क कीजेगा कि इस दिन कुछ बुजर्ग ऐसे लोग जो नर्दन हैं अक्षम हैं उन लोगों की मदद के लिए को विश्वेश कारे अवश्य कर दीजेगा जो आप आसानी से कर सकते हों ठीक अगर अड़ाई जगड़े परशानिया ये बहुत जादा बढ़ गई हैं तो कोशि कर लीजेगा यहीं इसके उपाएं हैं इन उपाएं से करने से शाति अवश्याति हैं चोटे-चोटे उपाएं हैं बहुत आसान हैं लेकिन देखे कितनी बड़ी मुसीबत से आपको बचा लेंगे खास्तों पर उन लोगों को जिनोंने इंवेस्ट कर दिया है और अब उनक अंतिम चार राशियों का राशी फल जान लेते हैं गुरुजी उनका दिन कहता होगा धनू मगर कुम्भार्मीन धन और आशी यह दन धन के मामले में प्रतुष्टा के मामले में थोड़ा कमजोर है यदि आप मौकरी पेशा है तो आपको आफिस में बहुत ध्यान लखने की आशिकता है बस एक छोटी सी साफ़धानी जरूर रखिएगा इस दन आप किसी को धन धार ना दे और सोस समझ क कर केंद दस्तखत करें उपाय क्या करना है इस दिन को बेटर बनाने के लिए आप चावल का दान अवश्र करते हैं मकर राशी जलबाजी में वाहन मत चलाईएगा बहुत सोस समझ कर ड्राइविंग आज आपको ने करनी है दुर्गणिना की योग देख रहे हैं सीड़ी से उतरते चरते भी थोड़ा सा एलर्ट रहिएगा एच छोटी सी साफ़धानी इस दिन मित्र बहुत सोस समझ कर बना कुम्बराशी ये समय आपके लिए बेटर है दो पहर बाद आपका कोई क्रुका उभा कारे आगे बढ़ भी सकता है लेकिन एक छोटी सी साफ़धानी जो काम आप नहीं कर सकते उसका वायदा मत कीजेगा अन्यता आपको परशानी होगी एक छोटा सा उपाय कर ले इस दिन आज आप काले लीले कपड़े नहीं पहनिएगा और भोजन सामगरी किसी जरूत मन व्यक्ति को जरूर दीजेगा मीर नाशी भागय पक्षा आपका ठीक है आप मेहनत कीजे काम बनेंगे भी हाँ कामों में थोड़ा लेट हो सकते हैं किसी व्यक्ति से जिससे आपको पेक्षाएं होंगी वह थोड़ी सी परशानी क्रियेट कर सकता है लेकिन फिर भी कुलमिला के समय अच्छा है ज़्यदा अपका सा उपाए इस दिन यदि सब्भव हो सके तो सफेद धागा धाहिनी कलाई में बांद कर जाए और हां अपने इष्ट का नाम लेते हुए अपना दिन प्रारम कीजेगा दिन तो आपका अच्छा हो गया उपाए भी आपने नोट कर लिए सावधानिया पता चल गई शीतल जी है जो लिख रही है अपने भाई के बारे में उनके भाई का अक्सडेंट हुआ था तीन साल पहले और कमर के नीचे का हिस्सा पारलाइज है वो ठीक हो पाएं गया नहीं घर के स्थिती भी बहुत खराब है और उनका लेफ्ट हाथ और राइट लेक पूरी तरह से पारलाइज है वो चल भी नहीं पाते डिपेंडेंट हो गए हैं देखे आपके भाई किस्तिती थोड़ी बेतर जरूर होगी यह बात तैह है इसलिए आप हिमत मतारी और भाई को भी बोलिए कि वह बिल्कुल भी हिमत नहीं हारे एक साल तक आपको कुछ है कुपाय करने कर सकते हैं या नोग योग निद्रह का ब्यास कर सकते हैं ध्यान का ब्यास लेटे लेटे भी कर सकते हैं बैट के भी कर सकते हैं इससे उनको बहुत तेजी से लाब होगा और तीसी चीज़ है दिन में जितनी बार मुका मिले ओम का जब करें और ओम का जब करें और ओम का और शनिवार के दिन वह गेहूं का या जो का दान अवश्य कर दें या इनके आटे का दान कर दें यह उपाय करें साल बर के अंदर देखिएगा बहुत फ़रका जाएगा उपाय करते रहें इश्वर पे छोड़ दीजे इश्वर इच्छा है लेकिन निश्चिन्त भाव से और पूरी फेट के साथ आप यह उपाय कीजे क्योंकि गुरुजी के उपाय काम करते हैं बैने देखा है अब उस विचार को जानेंगे जो हम सबका दिन बना देता है गुरुजी आज का विचार गालिस साब की बात जो आज के दौर में भी एक तंफिट बैठती है हमको उनसे बफा की है उमीद जो नहीं जानते बफा क्या है कि इसी लिए आज की दुनिया में आप उससे दोस्ति कीजिए केवल उससे ही कुछ अपेक्षाएं रखिए जो ऐसा व्यक्ति हो जो किसी के अपेक्षाओं को पूरी कर सके हर व्यक्ति से यह आप अपेक्षाएं रखेंगे तो निश्चत रूप से उदासी जिरनी पड़े वाकई में ऐसा होता है गुरुजी और जो लोग अपने जीवन में खुद ही सच्चे नहीं है अक्सर उनसे ही अच्छाई और सच्चाई की उमीद हम लगा लेते हैं तो ध्यान रखिए बहुत बहुत धन्यवाद गुरुजी आपका दिन खुब शुभ हो राव राव नमस तो आज के इस एपिसोड में बस इतना ही कल फिरोगी आपसे मुलाकात एक नए विशे के साथ हमें दीजे इजाज़त और आप देखते रहें एबीपी नियूज नमस्कार झाल झाल